नमस्कार, आप देख रहे हैं N20 LIVE। मैं आर रॉय आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। जैसा कि आपको बहुत दिनों से मैं महुआरी पंचायत का हर एक अपडेट पहुंचाने का कोशिश कर रहा हूं और उसमें आज 11 सितंबर है और 11 सितंबर का भी एक अपडेट निकल के आया है कि यहां के जो वर्तमान जो मुखिया थे पाँच साल तक, शंकर यादव जी, आज नामांकन करा के अपने दरवाजे पे पहुंचे हुए हैं। जैसा कि महिला सीट है तो यहाँ से सीता देवी नामांकन करा के आई हुई हैं। तो आइए इनसे जानते हैं कि नामांकन तो हो चुका है और चुनाव की तैयारी कैसी चल रही है और किस मुद्दा पे चुनाव लड़ेंगे। जैसा कि पाँच साल अपना समय ये बिता चुके हैं महुआरी पंचायत में और पाँच साल से ये जनता की सेवा भी कर रहे हैं और जनता भी इनसे भली भांति परिचित भी हो चुकी है। तो कैसा इनका ये चुनाव रहेगा, आइए इन्हीं से जानते हैं। स्वागत है हमारे चैनल पर मुखिया जी।
मीडिया भाई को हमारे दरवाजे पर आने का स्वागत है और हार्दिक अभिनंदन कर रहा हूँ। आज मैं अपना नामांकन अपने पत्नी को करा करके आया मुख्यालय से और जनता के बीच गए। जनता हमको पूर्ण रूप से आशीर्वाद देने का प्रयास कर रही है। हम किसी से झूठा वादा नहीं करते हैं। हमको जो फंड मिला उसके अनुसार हमने विकास किया है। कुछ लोग ऐसे हैं कि जो झूठा अनाप शनाप बोलते हैं, चुनाव <clears throat> लड़ जाते हैं और जब चुनाव हार जाते हैं तो पाँच साल तक पब्लिक से अपना दर्शन तक नहीं कराते हैं, विदेश भाग जाते हैं, कहीं कमाने भाग जाते हैं। और हमने तो चुनाव हारा भी है तो पंचायत में जनता के बीच रहे हैं। चुनाव तीन बार हम हारे और तीनों बार हार करके शाम को हार करके आते थे और सुबह में पब्लिक के बीच जाते थे। तो पब्लिक ने हमको अपना विश्वास दिया और पब्लिक में मेरा पूरा विश्वास है, हमारे ऊपर पब्लिक विश्वास किया है, इसी के आधार पर हम चुनाव जीतेंगे और विकास भी हमने किया है।
तो जैसा कि इस बार जो चुनाव होने वाला है ये बहुत मतलब दिलचस्प सीट हो चुका है। जो महुआरी पंचायत की जो सीट है सबसे हॉट सीट बन चुकी है, क्योंकि यहाँ के जो भी प्रत्याशी हैं या आप हैं, सबके पास एक राजनीतिक अनुभव भी है। देखा जाए तो जैसे आपके पास पंद्रह से बीस साल का एक राजनीतिक अनुभव है, ऐसे भी बहुत सारे प्रत्याशी हैं उनके पास भी पंद्रह से बीस साल का अनुभव है। कोई किसी से अनुभव में कम नहीं है, लेकिन ये तय करना है जनता को उनतीस तारीख को कि जनता किसके साथ जाना पसंद करेगी। अगर फिर से जनता आपको अगर चुनती है तो क्यों आपको चुने फिर से?
हमारे कर्म पर हमको जनता चुनेगी और जनता के हमने मन जीता है, इस उम्मीद से हमको है कि ये जनता का मन हम जीते हुए हैं और जनता हमारे साथ है। पाँच साल हमको मौका मिला, जनता हमको दिया समय, हमने पूर्ण रूप से विश्वास किया है और पब्लिक के बीच जो भी पैसा मिला, फंड मिला, हम अपना ईमानदारी पूर्वक पब्लिक के बीच ले आकर के धरातल पर उतार दिए हैं। हमने कहीं कोर कसर नहीं छोड़ा। बात एक रही कि ये हमको फंड जितना चाहिए उतना नहीं मिला तो हम क्या कर सकते हैं। कुछ लोग कुछ लोग प्रत्याशी ऐसे कहते हैं कि जो हम ये विकास कराएंगे, हम वो विकास कराएंगे। पैसा जब किसी को नहीं मिलेगा तो सरकार पैसा अगर पंचायत में नहीं देगी तो विकास कहाँ से कराएगा? कोई खेत बेच करके कराएगा?
सही बात नहीं नहीं।
पब्लिक के बीच कुछ लोग झूठे वादे करते हैं और झूठे लोग हैं, चुनाव लड़ जाते हैं और लड़ जाते हैं और चुनाव में जब पब्लिक करारा जवाब देती है उन लोगों को तो वो लोग फिर शर्म के मारे विदेश भाग जाते हैं और विदेश जाते हैं, चार साल कमाते हैं और जब चुनाव का समय आता है तो दो चार महीना पहले आ जाते हैं और चुनाव में आकर के कूद जाते हैं और अपना डफली बजाना शुरू कर देते हैं कि हम चुनाव में ये करेंगे, हम चुनाव में वो करेंगे। एक पंचायत का हमारे प्रत्याशी है, बोल रहा है कि हम तीन तीन ठो रोड बनवाए हैं। कहाँ तुम तीन रोड बनवाया है जी? किस फंड से बनवाया है जी? हैं, ज़रा हमको ये बता दे जो वो किस फंड से बनवाया है और कहाँ से बनवाया है। हम भी अपने पंचायत में दो ठो पे पिच रोड बनवाए हैं तो मेरा फंड है। हम प्रयास किए विधायक से, विधायक लोग बनवाया, मुख्यमंत्री सड़क योजना में दिए। हमारे मोल्लापुर में एक पिच रोड बना, दो पिच रोड बना मोल्लापुर में, और एक महुआरी में अभी आज दस पंद्रह रोज पहले बना, और एक ठो और रोड हमारे पंचायत में काम लग गया है जो कि जसौली का प्रेम सिंह ठेकेदार है, कदम मोड़ से लेकर के महुआरी काली स्थान तक रोड में काम आज चार रोज से लग गया है। तो हम झूठ बोलेंगे जे हमने करवा रहा है, हैं? हमारे पास करोड़ों रुपया सरकार नहीं देती है, पंचायत में इतना पैसा नहीं आता है। वो पीडब्ल्यूडी का रोड है, आरईओ का रोड है, जिला परिषद का रोड है, और झूठा झूठा वादा लोग करते हैं। अब कहने का मतलब है जे यहाँ से इस क्षेत्र से जिला परिषद जीत कर गई थी एक ठो, वो फंड दे दी कोई किसी कारण से, वो लोग लड़ियाए तो साथ में चमचाई करके और काम करा दिए, तो क्या वो उसका फंड था? वो अपने कहाँ से फंड लाया भाई? झूठा वादा करता है लोग सब और चुनाव हार करके और फिर अपना पुनः वापस हो जाता है दुबई सऊदी के लिए, विदेश खाड़ी देशों में जा कर के, और यहाँ पर पब्लिक को गुमराह करता है। पब्लिक बुर्बक है, पब्लिक हमारे पंचायत का बुर्बक नहीं है। ये झांसे में आकर के और किसी को, किसी भी आदमी को वोट थोड़ो दे देगी जो जिसको जानती है। ये बारह बजे रात को एक कथा होता है, गरीब लड़की, गरीब आदमी को लड़की का शादी होता है, उसमें जाते हैं। गरीब लोगों का शादी, जितने दबे कुचले लोग हैं, शादी विवाह कथा पूजी मरण जियन सब में हम रहते हैं। हमारे पंचायत के अंदर एक हत्या हो गया दो साल पहले, हमारे पास खबर आया एक बजे, एक बजे रात में खबर आया ये मुखिया जी आपके पंचायत में हत्या हो गया है। उसी टाइम हम अपना मोटरसाइकिल उठाए, बगैर अपने जान को खतरा मोले हुए, बगैर परवाह को जा कर के उसके दरवाजे गए, उसका जा कर के हमने पोस्टमार्टम वहाँ हो रहा था वहाँ गए, उसके बाद से लाश को उसको लाए, लाश को ले आकर के उसको कफन दफन जो भी देहात का काम होता है वो हम सब किए। कोई कोई पंचायत का प्रत्याशी ऐसा दिखा दे, ये सब आता है लोग, समय आता है तो उलझ जाता है सब, और जैसे चुनाव बीतता है जब पब्लिक करारा जवाब दे देती है, ये लोग फिर पुनः अपना कमाने के लिए विदेश भाग जाते हैं। क्या उन लोगों पर भरोसा थोड़ा पब्लिक करेगी? नहीं करेगी पब्लिक।
ये तो तय जनता को करना है उनतीस तारीख को उसको कैसा व्यक्ति चाहिए, उनके बीच रहने वाला चाहिए या बाहर रहने वाला व्यक्ति चाहिए, ये जनता को सेलेक्ट करना है।
तो जैसा कि बहुत सारे प्रत्याशियों का मैनिफेस्टो निकल के सामने आ रहा है, जनता को लुभाने के लिए तरह तरह के वादे कर रहे हैं। ये आप ही के पंचायत का नहीं, तमाम पंचायतों का यही बात है। अभी बहुत सारे प्रत्याशी तो ऐसे भी वादे कर रहे हैं जैसे मानो ये प्रधानमंत्री का चुनाव हो रहा हो, जैसे सारा चीज़ उन्हीं के हाथ में है, उस तरह के जनता से वादे कर रहे हैं कि मेरे जीतने के बाद ऐसे करा देंगे, वैसे करा देंगे, जैसे लग रहा हो सारा फंड उन्हीं को पास करना हो। तो ये तो जनता समझ रही है कि एक मुखिया का लिमिट कहाँ तक है, मुखिया को कहाँ तक फंड मिल सकता है, जनता भली भांति परिचित है। तो जनता बहकावा में आने वाली अब किसी के है नहीं। तो क्या आपका जो एजेंडा रहेगा, किस मुद्दा पे आप जनता के पास आप जा रहे हैं?
<clears throat> हमारा एक मुद्दा यही है कि जो हम पब्लिक के साथ दिन रात एक एक किए हुए हैं और उसमें भी हमको पब्लिक हमारे ऊपर भरोसा की हुई है। ये इस लोकतंत्र में चुनाव लड़ना सबका अधिकार है। जो इस भारत देश का नागरिकता प्राप्त कर लिया है उसको चुनाव लड़ने का अधिकार है, उसको सर्टिफिकेट मिल गया। जब तुम कोई भी चुनाव लड़ो तो लड़ने से थोड़ा होता है, लड़ने से थोड़ा होता है। वो लोग जैसे आता है, लोग आया राम गया राम, यही कहावत है। वो लोग आएगा चुनाव में और चुनाव हार जाएगा और हार करके फिर भग जाएगा विदेश। तो उन लोगों को झांसे में पब्लिक नहीं आने वाली है। जो यहाँ दुख सुख, हर दुख सुख में रहता है दिन रात। हम झरिया धनबाद बोकारो थोड़ा रहते हैं, हम मोल्लापुर महुआरी भदौरा में रहते हैं। कुछ लोग तो ऐसे भी हैं जो झरिया धनबाद बोकारो रहते हैं और यहाँ आ जाते हैं पब्लिक से वोट मांग ले। पब्लिक बुड़बक है हमारे
महुआरी पंचायत की जनता बहुत शिक्षित और समझदार है। जैसा कि हम लोग हर एक अपडेट जनता तक पहुंचा रहे हैं, जनता बहुत ईमानदारी पूर्वक आप लोगों की बातों को देख भी रही है, सुन भी रही है। जैसा कि हम तीन चार प्रत्याशियों का अपडेट हमेशा हम कुछ न कुछ देते रहे हैं और जनता भी इंतजार में रह रही है कि मुखिया जी का आज कोई न्यूज आएगा, उनका आज कोई न्यूज आएगा, इनका कोई न्यूज आएगा, क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग ये चुनाव हो चुका है, खासकर महुआरी पंचायत का। हर जनता यहाँ पे आप लोगों में इंटरेस्ट लेना शुरू कर दी हुई हो, या आप हो या इसके पहले जो मुखिया थे वो हो या पैक्स अध्यक्ष हो, इन लोगों के बारे में काफ़ी इंटरेस्ट लोगों का अब लग रहा है। तो इसीलिए हम लोग भी चाह रहे हैं कि इस पंचायत का हर एक अपडेट जनता तक पहुंचाएं, इस पंचायत की जो भी जनता है तो वहां तक हम लोग हर खबर को पहुंचाने का हम कोशिश कर रहे हैं, उसमें हम लोग लगे भी हुए हैं। तो क्या आपको लग रहा है कि इस बार जो चुनाव उनतीस तारीख को होगा आपके लिए आसान होगा पिछले साल जैसा?
बिल्कुल आसान होगा हमारे लिए। <clears throat> आने वाला उनतीस तारीख को पब्लिक हमारे पक्ष में वोट डालेगी और हम पुनः विजयी होंगे। हमें पूर्ण रूप से भरोसा है, विश्वास है। पब्लिक का हमने मन जीता है। पब्लिक अंधा थोड़ो है। ये आया कोई और चुनाव अपना डफली बजाया और झांसे में आ गया, चुनाव वोट दे दिया। वोट हमारे पक्ष में पब्लिक करेगी और मैं पुनः जीत करके आऊँगा। जनता का विश्वास है। और पुनः विकास जो मेरा अधूरा कार्य है, पंचायत बहुत सा अधूरा कार्य है, फंड जितना चाहिए नहीं मिला, और पुनः हमारा मन में श्रद्धा है कि ये जीत करके आएंगे और जनता के बीच विश्वास विकास को दिखा देंगे। कुछ लोग ऐसे हैं जो गाँव में अपना घूमते हैं। मान लीजिए तीन गांव है, महुआरी भदौरा मोल्लापुर पंचायत है, दस वार्ड है। लोग बोलते हैं ये विकास नहीं हुआ। अरे भाई, तुम दसों वार्ड में जा कर के थोड़ा देख लो अपने नज़र से, ये विकास हुआ है कि नहीं हुआ है। ऐसे झूठे लोग बोल देते विकास नहीं हुआ है, विकास नहीं हुआ है। तो सरकार का पैसा गया कहाँ भाई? सरकार जो हमको पैसा दी है वो पैसा गया कहाँ?
एक शब्द में, एक शब्द में लोग बोल देते हैं जी विकास नहीं हुआ है।
सही बात है।
विकास जा कर के देखो, पता करो ये विकास कहाँ हुआ है, कहाँ नहीं हुआ है। विकास विकास हमने किया है, सरकार का पैसा है, कोई हम सब पब्लिक का पैसा थोड़ा है जो बंदर बांट कर देंगे। एक एक पैसा का हिसाब देना पड़ता है, जितना पैसा हम खर्च करते हैं सरकारी पैसा उसका हम लोग लेखा जोखा देते हैं, ऑडिट कराते हैं। कोई किसी को मालूम है जो ऑडिट कैसे होता है और ओडीएफ कैसे होता है, हैं?
तो अंत में हमारे चैनल के माध्यम से महुआरी पंचायत की जो भी जनता आपको अभी देख रही है, उस जनता से आप क्या अपील कीजिएगा? उनतीस तारीख को चुनाव है उसके लिए।
हमें कुछ नहीं अपील करना है, जनता एकदम पूर्ण रूप से भरोसा हमारे ऊपर की हुई है। हमको क्या अपील करना है, हम वर्तमान मुखिया हैं, हम वर्तमान मुखिया हैं, हमको क्या अपील करना है। जो डफली बजा रहा है बजावे अपना डफली, हमारे पक्ष में जनता हमको वोट देगी, हम चुनाव जीतेंगे, हमको भरोसा है। पब्लिक थोड़ा झांसा में किसी को आने। जी हाँ, बोलना हमको यही है कि ये सरकार द्वारा हम लोगों को नियम आया कि ये पाँच साल का आप लोग योजना एक ही बार दे दीजिए, तो हम लोग जीपीडीपी बोला जाता है उसको, तो जीपीडीपी में हमने सैंतीस योजना चढ़वाया है, सैंतीस योजना चढ़वाया है। तो हमारे काम को जा कर के जांच करें ये जीपीडीपी में हमने कौन कौन सा स्कीम दिया है पंचायत के लिए। एक इंच नहीं रोड छोड़े हैं, एक इंच जो कहीं नाला नहीं छोड़े हैं, पीसीसी पीच जैसे हो हम सब उसको जीपीडीपी में दिए हुए हैं। अब हमारे यहाँ तीन गांव है, तीन गांव में हम तीनों दो गांव में तो दे चुके हैं, एक, एक गांव और हमको जुड़वा देना है। महुआरी में एक सौदाह गृह देना है, जो कि हाँ, लाश जलाने वाला, इसलिए कि ये हमारा ये, ये पंचायत जो है यहाँ लकड़ी का अभाव है, और मान लीजिए कोई गरीब आदमी मर गया, लकड़ी नहीं मिला तो कैसे जलेगा, बरसात का टाइम है, चाहे मान लीजिए जैसे भी हो।
अच्छा, लाश जलाने वाला।
तो हमने सौदाह गृह का दिया है स्कीम, एक मौजे महुआरी में दिए हैं, एक भदौरा में दिए हैं, एक मुल्लापुर में दिए हैं, और एक ठो और हमको देना है ए, आपको बलुआ थी, धानुक टोला गांव है, नदी के तीर पे हमको देना है।
हम्म,
चार ठो हमने सौदाह गृह का प्रयास कर रहे हैं, पैसा हमको मिलेगा तुरंत बनवाएंगे उसको। अब लोग कहे कि ये ये नहीं हुआ वो नहीं होगा, सभी काम कराएंगे हम। कहने का मतलब है जी दो दो बार दो दो बार सरकार कोरोना के चपेट में आ गई तो पैसा कौन पूछता है भाई, ये विकास कौन पूछता है भाई, हैं?
सही।
विकास तो होना ही है, विकास होगा, बिल्कुल होगा।
तो जो जो आप एगो धनटोली जो गांव बोल रहे हैं, वहाँ पर शायद एक बिजली के अभाव भी है, कोई कोई वहाँ के जनता कमेंट की थी हमारे चैनल पे कि सर यहाँ पर थोड़ा बिजली का तार के लेके दिक्कत है, तो उसके बारे में क्या कहना चाहते
हाँ बोलेंगे हम, उसके लिए हम एसडीओ के यहाँ गए, एग्जीक्यूटिव के यहाँ गए, जो हमारे पंचायत में एक धानुक टोला गांव है, पाँच नंबर वार्ड है, तार का जर्जर स्थिति है, तार को बदलवा दिया जाए। हमने किसी और अब हमसे अपने बड़े प्रत्याशी से प्रतिनिधि से मिल करके हम फ़ोन कराए, तो फ़ोन में वो लोग बोले कि ये भाई तार तो लग जाएगा लेकिन नंगा तार है, तो बोलिए मुखिया जी तो हम नंगा तार लगवा दें। तो हम गए जी ओवरसियर के पास, तो ओवरसियर बोला जी मुखिया जी नंगा तार है, हम लोग का कवर वाला तार अभी नहीं है, तो कवर वाला तार आएगा तो लगवा दें। हम कहे भाई वहाँ का स्थिति एकदम भयावह है, दुर्घटना घट सकती है, कोई घटना घट जाएगी तो आप लोग जिम्मेवार होंगे।
तो वो बोला कि ये तब ठीक है, नंगा तार तनवा देते हैं। तो वो गाँव में हम गए तो बोले जी भाई ऐसा ऐसा परिस्थिति है, आप लोग दो महीना के लिए नंगा तार तनवा लीजिए। तो वहाँ कुछ लड़के सब हैं, वो लोग बोले जी नहीं, जब तनाएगा तो हमारा कवर वाला तार तनाएगा। तो उसके लिए भी हम प्रयास कर रहे हैं, जैसे कवर वाला तार हमारे पास आएगा तुरंत हम वहाँ बैठ करके और उस गाँव में अपना तार तनवा देंगे। वहाँ पर ट्रांसफार्मर का अभाव था, ट्रांसफार्मर जल गया था, तो ये तीन रोज़ में हम ट्रांसफार्मर बदलवा दिए। वहाँ तीन रोज़ में ट्रांसफार्मर बदलवा दिए। एक भर भदौरा गांव है पश्चिम टोला, वहाँ भी ट्रांसफार्मर का वही हालत था, तो हमने ट्रांसफार्मर वहाँ भी बदलवा दिया। विकास के लिए हम एकदम तत्पर रहते हैं और हम ये चाहते हैं कि हमारे पब्लिक को कोई असुविधा न हो। रात दिन एक एक किए हुए रहते हैं हम, और हम इसी बल पे चुना लिया है ये सब।
तो आप पूरे पंचायत में अपनी बातों के लेके लिए हमेशा आप मशहूर रहते हैं, पूरे हर एक जनता आपको जानती है आपकी बातों के चलते ही। अब बात करने में आप एक्सपर्ट हैं, बात करने में कोई हरा नहीं सकता है आपको। तो कहीं ना कहीं आप अपने चीज़ की जो कमियां है उसको आप साकार भी रहे हैं कि फंड हमको कम मिला, उसके वजह से विकास उतना नहीं हो पाया। ये चीज़ एक्सेप्ट करने से ये पता चलता है कि हाँ सच में कुछ जो कमी है वो सरकार की दोष है, उसमें फंड कम मिला इसलिए कार्य नहीं हुआ। नहीं तो बहुत सारे जगह हम लोग जा रहे हैं जहाँ विकास कुछ नहीं हुआ है, लेकिन वहाँ के जो वर्तमान मुखिया लोग हैं वो लोग इतना भी नहीं सकार रहे हैं कि हाँ विकास नहीं हुआ है। जैसा कि आप तो साकार भी ले रहे हैं कम काम हुआ है, लेकिन उन लोगों का साफ का नाम है काम बहुत हुआ है। तो ये अच्छी बात है पंचायत की जनता के लिए कि उन लोग का जो सेवक है पाँच पूर्व पाँच साल ईमानदारी पूर्वक सेवा किया है और जो भी उससे कमियां हुई है उसको खुद वे एक्सेप्ट कर रहे हैं पाँच साल के बाद। जैसा कि हमारे साथ मौजूद थे अभी शंकर यादव जी, जो पाँच साल से महुआरी पंचायत की सेवा कर रहे थे और पाँच साल तक महुआरी पंचायत का भाग्य विधाता बन के गद्दी पर बैठे रहे और पाँच साल के अंदर जो भी फंड सरकार द्वारा इनको मिला ईमानदारी पूर्वक इन्होंने धरातल पर उतारने का हर संभव कोशिश किए हैं। और इनका ये खुद का नाम है कि विकास थोड़ा कम हुआ, इस बात को हम एक्सेप्ट करते हैं क्योंकि इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है, सरकार कम फंड दी थी इसलिए कार्य कम हुआ है। लेकिन कोई ये भी बोल दे कि साफे विकास नहीं हुआ है तो उसको मैं मानने से इनकार करता हूं, क्योंकि मैं दस वार्ड में हर एक वार्ड में मैंने काम किया है, जितना भी मिला है उतना मैं ईमानदारी पूर्वक जनता तक पहुंचाने का कोशिश किया हूं। और इनका ये भी कहना है कि जनता से मुझे अपील करने की ज़रूरत नहीं है, ये जनता शिक्षित और समझदार हो चुकी है, जनता देख रही है कि कौन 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 खेल खेल रहे हैं और हम किस मुद्दा पे वोट मांग रहे हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो चुनावी के समय ही दिखाई देते हैं, पाँच साल तक वो दिखाई नहीं देते हैं। इनका आरोप है वैसे व्यक्तियों पे। और ऐसे ही खबरों को देखने के लिए आप बने रहिए N20 LIVE पे। धन्यवाद।